हे वेल्गम बेक टो और चैनल इन टूदेज वीडियो आउविल टेल यू हाव तो स्टॉक कॉल रेकोडिंग एनॉस्मेंट जब गोगल डायलर में कॉल रेकोडिंग स्टार्ट करते हैं तब सामने वालों को एक नोटिफिकेशन भेज देते हैं कि ए कॉल रेकोड किये जा र हमारे फोन में अब प्री इंस्टल गोगल डायलर आते हैं इसमें काई सारे फीचर्स मिसिंग हैं जैसे कि विदाउड एनॉस्मेंट कॉल रेकोडिंग फूल स्किन कॉलर फोटो एटसेटर गोगल डायलर को बाइपस करने के लिए कालारोस ने एक फोन डायलर डेवलप किय जिसे आप प्ली स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं इसका डाउनलोड लिंक वीडियो के डीस्क्रिशन पर मिल जाएगा प्लेसटोर से ओडायलर इंस्टॉल करने के बाद ओपें कि जिए इसके बाद ट्राम एन eld 10 एकसेप्ट करके इस ओडायलर को दीफर फोन डायलर में इस तरह का full skin color photo देखने को मिलेगा यहां आप दोनों साइट का voice automatic record कर सकते हैं ओ भी without announcement recording sound quality बहुत बढ़िया है settings के अंदर all call recording only unknown number का call record and specified number का call record कर पाएंगे इसमें जो call record होगा ओ recording आपको my files में music next call recording folder के अंदर देखने को मिल जाएगा इस डाइलर में एक drawback है incoming caller पर इसका display light तुरंत on नहीं होता है लगबग 4-5 सेकेंड बाद caller screen on होता है इसके अलबा इस ओ डाइलर में और कोई भी problem नहीं है number two bypass announcement अगर आप Google डाइलर यूज़ करना चाहते हैं तो second method से इसका announcement बाइपास हो जाएगा पहले Google Play Store से एक application install करेंगे फिर उस application से record announcement बाइपास करके उस application को ही uninstall कर देंगे तकि आपका privacy safe रहे दोस्तों हमाई description पर दिया गिया link से second play store ओला application डाउनलोड कर लिजिए application डाउनलोड करने के बाद phone settings में जाना होगा settings open करके यहां search किजिए speech अब इस instruction पर क्लिक करते ही सिधा text to speech settings में चले जाएंगे या तो phone settings open करने के बाद scroll करते हुए नीचे नीचे आईए इसके बाद additional settings next accessibility इसके बाद vision vision option के अंदर text to speech settings देखने को मिल जाएगा यहां पर preferred engine by default speech service पर Google शेट रहाएगा तो इसे change करके TTS LEX से select करना होगा एक security notification सो करेगा कि ए application आप परसोनल डेटा क्रेडिट कार नंबार पास्वर्ट बागरा collect कर सकते हैं लेकिन मैं आपको बात दू इस application के साथ कोई भी internet connectivity नहीं होता है इसलिए data collect करना तो दूर की बात है वैसे तो announcement बंद करने के बाद इस application को आप uninstall भी कर सकते हैं दोस्तो preferred engine set करने के बाद एक most important settings phone डाला का data clear करना पड़ेगा यह homepage पर Google डाला के उपर long press करके app info में जाना है इसके बाद storage usage पर tap करके phone डाला का start data clear कर दीजिए दोस्तो recording announcement का band watch गया है इसके बाद जब भी हम किसी को call करेंगे तो एक बाल एक बर call connect होने से पहले notification भेजेगा कि this call is being recorded फिर अब जितना बढ़ चाहे बिना announcement के call record कर सकते हैं और एक किसी को पाता भी नहीं चलेगा जब तक गोगल डालार में इस bug fix नहीं होता है तब तक आप मजा ले सकते हो दोस्तों announcement notification तो बंद दो चुका है आप speech settings में याके speech service वे गोगल सेट कीजिए और play store में जाके TTS LXX application को uninstall कर दीजिए दोस्तों जब तक आप गोगल फोन डालार में सबी data को दूबरा डिलिन नहीं करेंगे तब तक announce में notification बंद रहेगा तो इस चीज़ का आप ध्यान रखियें तो दोस्तों उम्मिद करते हो कि ए वीडियो आपके लिए बहुत helpful था तो इस वीडियो को लाइक करके होना चैनल सबसेप करना ना भूलें